पूरब सीएम प्रेम कुमार दूमल ने कांगरिस पार्टी का चुनाव परक्रिया को लेकर दिये जा रहे ब्यानों को बिना बज़ा बखलाहट में ब्यान देना करार दिया है। पूर्प सीयम प्रेम कुमार धुमल ने कॉंग्रिस पार्टी का चुनाप्रक्रिया को लेकर दी जा रहे बियानों को बिना बज़ा बोकलाहट में बियान देना करा दिया है हमिरपुर में पतरकरवारता के दुरान प्रेम कुमार धुमल ने कहा कि कॉंग्रिस हमीशा से ऐसा गरती आई है जिस तंस्ता का नेने पसंद नहीं हाता है बहाँ पर अडंगा अडाती आई है उन्होंने कहा कि जब चुनाब परिणाम कॉंग्रिस के पक्ष में आये तो चुनाब आयोग इमांदार होता है लेकिन परिणाम खराब आये तो कॉंग्रिस शौर करने लग जाती है मुझे लगता है एक स्ट्रेटिजी तियार कर रहे है कि चुनाब में हार बड़ी शर्मनाक होगी तो ब्यान क्या देना है तो मुझे मेरी आशा है कि वो इस वार फिर ब्याने ही देंगे कि इवियम में गड़ बड़ हुई है मोदी का जादू चल गया है इवियम में तो अपनी हार को जस्टिफाई करने के लिए विटिंग करने है परदेश की चारो सीटों को जीतना स्वाविमान और इज़त का संबाल पना हुआ है धुमल ने कहा कि सारे परदेश की चारो सीटों में बीजेपी जीत हासिल करने के लिए काम किया जा रहा है दुमल ने कहा कि मोदी को दुबारा से पि-म बनाने के लिए प्रदेश की जनता बिजेपी को भारिस मर्थन देगी और मोदी जी को प्रदार मंत्री बनाना है चारों जीतेंगे मंडी पे उसे शामल होगी इसे तोर पे लोगों से स्थानी तोर पे अपीर करते हैं उन्हें शायद ऐसा कहा होगा बंगाल में बीजेपी के काफिले पर हुए हमले पर दुमल ने कहा कि मरने मारने के लड़ाई बोर्डर पर होती है और रास्टे अत्यक्ष के काफिले पर किये गए हमले की निंदा करते हैं उन्होंने आशा की है कि आगे से कोई राजनितिक पार्टी ऐसा काम नहीं करेगी लोक तंतर का महत तो ही खतम हो रहा है लोक तंतर में अथ्यार नहीं चलते लोक तंतर में दिलील दी जाती है आर्गुमेंट दिया जाता है नीतियों का कारेक्रमों की चर्चा होती है मरने मारने की लड़ाई तो बॉर्डर पे होती है तो वहाँ तो पंचाइद का चुनाव तब भी ऐसी इंसा होती है और तो लोकशभा कहो रहा है तो और जाज़ अस्तर में हो रही है और जो हमला हमारे राज़्ट्रे रंजगस्ते हुए कहा कि कॉंग्रेस हारने बाली है इसलिए रंडनीती बनाने में जुटी है कि हारने के बाद बियान क्या देने हैं इसलिए कॉंग्रेस इस पार फिर कहेगी कि मोदी का जादू चल गया है और EBM में गड़बड़ी की गई है कॉंग्रेस का हमेशा ही रुख रहा है कि जिस संस्ता का उनको निर्ड़ा पसंद नहीं होता उसके खलाब होते हैं आपको याद होगा एक समय पर नहीं कि निर्ड़ा सुप्रिम कोड का पसंद नहीं आया तो चितम नहीं लेके मुखे नहीं आए इसके खलाब वो उनकी इपीचमेट का रेजुरेशन ले आए थे के लिए अब इलेक्शन मिशन के जब रिजल्ट ठीक के पक्षमें आते हैं तो सब ठीक है लेकर इलेक्शन मिशन के अगर रिजल्ट ठीक नहीं नहीं खराब है। तो कॉंग्रेस ने जब तो इनको सूट करे तब तो इलेक्शन पिशन इमानदार है, पारदर्शी है, जब कोई निर्ड़ा इनको सूट नहीं करता तो कह देते हैं कि मोधी कोड़ा कुलेक्ट लग रहा है, कि कॉंग्रेस की बुखलाथ है, उनकी प्राजित होने वाली मारसि तका परतीक है.